आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि private zone से डिलीट हुए फोटो को वापस कैसे लाया जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी अपने मोबाइल के फ़ोटो को छुपाने के लिए private zone एप्लीकेशन का इस्तेमाल करते थे और आपका फ़ोटो इस एप्लीकेशन से डिलीट हो चुका है तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा। इस वीडियो में आप जानेंगे कि private zone से डिलीट हुए सभी फ़ोटो को वापस कैसे लाया जाता है। तो चलिए जानते हैं इस वीडियो के बारे में। private zone से डिलीट हुए फ़ोटो को वापस लाने के लिए आपको प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना पड़ेगा। प्ले स्टोर में आना है और यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है disk digger. Disk digger search करने के बाद इस एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल कर लीजिए। इस एप्लीकेशन का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से इसे डायरेक्ट इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉल करने के बाद ओपन करना है और ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको स्टार्ट बेसिक फ़ोटो स्कैन है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको अलाउ पर क्लिक कर देना है। अलाउ पर क्लिक करने के साथ ही आपके private zone से जितने भी फ़ोटो डिलीट हुए होंगे सभी को यह स्कैन करेगा। अगर आपके private zone से ज़्यादा फ़ोटो डिलीट हुए होंगे तो इस एप्लीकेशन को थोड़ा ज़्यादा समय लगेगा स्कैन करने में, और तो आप यहाँ पर थोड़ा सा समय दीजिएगा। आप देख सकते हैं मेरा स्कैन हो रहा है, मेरे private zone से जितने भी फ़ोटो डिलीट हुए थे सभी को यह स्कैन कर रहा है। टोटल स्कैन हो चुका है, यहाँ टोटल 477 फाइल स्कैन हो चुका है। ओके कर देना है। ओके करने के बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग कर लेना है, नीचे आपको सेटिंग्स मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको इसके साइज को घटा करके 10 करके ओके कर देना है, ताकि कम साइज का फाइल भी आपकी आपका रिकवर हो जाए। अब आपको यहाँ पर आपके private zone से डिलीट हुए सभी फ़ोटो यहाँ पर शो होंगे। अब जिस जिस फ़ोटो को रिकवर करना चाहते हैं उसे क्लिक करके, उसे टच करके सेलेक्ट कर लीजिए। आप जिस जिस फ़ोटो को रिकवर करना चाहते हैं उसे टच करके सेलेक्ट कर लीजिए। अगर आप सभी फ़ोटो को यहाँ पर सेलेक्ट करना चाहते हैं तो आपको ऊपर थ्री लाइन मिलेगा, ऊपर आपको थ्री डॉट मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और यहाँ से सेलेक्ट ऑल पर क्लिक कर देना है। सेलेक्ट ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा तो आपका सभी फ़ोटो यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएगा। सेलेक्ट होने के बाद आपको नीचे रिकवर मिलेगा, रिकवर पर क्लिक करना है और यहाँ पर आने के बाद आपको इस बीच वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ओके कर देना है। ओके करने के साथ ही आपका सभी फ़ोटो आपके गैलरी में रिकवर हो जाएगा, रिकवर हो चुका है। चलिए हम अपने गैलरी में देख लेते हैं कि मेरा फ़ोटो गैलरी में रिकवर हुआ या नहीं हुआ। जैसे हमने गैलरी को ओपन किया तो आप देख सकते हैं मेरा फ़ोटो रिकवर हो रहा है। इसे ओपन किया हम तो मेरे private zone से जितने भी फ़ोटो डिलीट हुए थे सभी यहाँ पर रिकवर हो चुका है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप अपने private zone से डिलीट हुए फ़ोटो को वापस ला सकते हैं। तो ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।